जय श्री राम दोस्तों दोस्तों विजया एकादशी व्रत की कथा कुछ इस प्रकार है। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे जनार्दन, फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है तथा उसकी विधि क्या है? श्री भगवान बोले, हे राजन, फाल्गुन मास की एकादशी को विजया एकादशी कहते हैं। इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य को विजय प्राप्त होती है। यह व्रत सभी व्रतों में उत्तम है और इसकी कहानी कुछ इस तरह है। एक समय देवऋषि नारद ने जगत पिता ब्रह्मा जी से कहा कि हे महाराज, मुझसे फाल्गुन मास की कृष्ण पक्ष की एकादशी का विधान कहिए। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद, विद्या विजया एकादशी का व्रत पुराने तथा नए पापों को नाश करने वाला है। यह समस्त मनुष्यों को विजय प्रदान करता है। त्रेता युग में जब भगवान राम जी को चौदह वर्ष का बनवान वनवास हो गया था, तब वे लक्ष्मण और सीता माता जी के साथ पंचवटी में एक कुटिया में निवास करने लगे। वहाँ दुष्ट रावण ने जब सीता जी का हरण किया तो इस समाचार को सुनकर भगवान राम अत्यंत व्याकुल हुए। वे सीता जी की खोज में चल दिए। घूमते घूमते सबसे पहले वे मरणासन जटायु के पास पहुँचे। वहाँ जटायु ने सीता जी का पूरा वृत्तांत सुनाकर फिर स्वर्गलोक को चला गया। फिर हनुमान जी श्री राम जी को मिले। हनुमान जी ने श्री राम जी को सुग्रीव से मिलाया। फिर राम जी ने सुग्रीव की बानर सेना को लेकर लंका को प्रस्थान किया। फिर राम समुद्र के किनारे पहुँचे। फिर भगवान राम ने विशाल समुद्र को देखकर लक्ष्मण जी से कहा कि इस समुद्र को किस प्रकार पार किया जा, किया करें। फिर लक्ष्मण जी ने कहा कि प्रभु, यहाँ से आधा योजन दूर पर कुमारी द्वीप है। वहाँ वगदालभ्य नाम के मुनि रहते हैं। उन्होंने अनेकों ब्रह्मा देखे हैं। उनसे जाकर अवश्य उपाय पूछना चाहिए। फिर भगवान राम तथा लक्ष्मण वगदालभ्य ऋषि के पास गए। मुनि ने उनको पहचान लिया कि आप पुराण पुरुषोत्तम हैं। मुनि ने कहा, राम, आपका आना कैसे हुआ? राम जी ने कहा, ऋषि, मैं अपनी सेना सहित लंका को जीतने जा रहा हूँ, राक्षसों पर विजय प्राप्त करने जा रहा हूँ। आप कृपा करके समुद्र को कैसे पार किया जाए, इसका कोई उपाय बताइए।
वगदालव्य ऋषि बोले, हे राम, आप फाल्गुन मास की एकादशी का व्रत करिए, निश्चय ही आपकी विजय होगी। साथ ही आप समुद्र को अवश्य पार कर लेंगे। श्री राम ने ऋषि की बताई हुई रीति के अनुसार विजया एकादशी का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से उन्होंने राक्षसों पर विजय प्राप्त की। अतः श्री कृष्ण बोले, हे राजन, जो कोई मनुष्य विधि पूर्वक इस व्रत को करेगा तो दोनों लोकों से में उनकी अवश्य विजय होगी। ये कृष्ण ने युधिष्ठिर से बोला। इसी तरह से श्री ब्रह्मा जी ने नारद जी से कहा कि जो कोई इस व्रत के महात्म को सुनता या पढ़ता है, उसको वाजपेय यज्ञ का फल प्राप्त होता है। इति कथा संपूर्ण। इस तरह से विजया एकादशी की कथा संपूर्ण हुई।